नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.nainsubha.org www.nainsubha.org आज हम बनाएंगे सेंड्विच सेंड्विच बनाने के लिए जिन अज्जा की जरूरत है उसमें शामिल है ब्रेट, एक अंडा उबला हुआ, मायनीज 100 ग्रैम्स या फिर चिकन स्प्रेट कोई सी भी फ्लेवर वाली 100 ग्रैम्स याद रहे कि अगर आप चिकन स्प्रेट यूज़ करेंगे तो नहीं आप कोई मसाला यूज़ करेंगे और नहीं चिकन यूज़ करेंगे क्योंकि चिकन स्प्रेट में अल्रेड़ी ये सब चीज़ें एड होती है 100 ग्रैम्स बॉइल चिकन श्रेड हुआवा मसालों में एक चुटकी काली मिर्च, एक चुटकी नमक, एक चुटकी लाल कुटी भी मिर्च जाइके के लिए या फिर एक चुटकी चिकन पाउडर जाइके के लिए बनाने का तरीका चिकन को बॉयल करके श्रेट कर लें फिर bread लेके उसके corners को cut कर लें अगर ना भी करें तो कोई मसला नहीं cut हुई भी bread professional look देती है अंडे को boil करके छोटे छोटे pieces कर लें अंडे को उबालने का time पानी के उबलने से 5 minute तक half boil 7 minute से लेकर 9 minute तक full boil फिर एक bowl में mayonnaise, अंडे के pieces, रेशे हुआवा chicken, नमक, काली मिर्च, लाल कुटीवी मिर्च और chicken powder एड़ करें इस तमाम batter को अच्छे तरीके से mix कर लें फिर bread का एक slice लेकर ये batter butter knife से इस तरह अपलाए करें कि slice पूरा cover हो जाए फिर दूसरा slice लेकर इस पर रखके इसको तिकोन शेप में काट लें और आपका sandwich ready है और अगर आप chicken spread यूज़ कर रहे हैं तो अंडे को chicken spread में mix करके डबरोटी पर लगा सकते हैं ये थी हमारी आज की recipe अब आपसे अगली recipe में मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए